बात खबरों में अब भूटान के दौरे की क्योंकि प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी दो दिन की अपने भूटान दौरे से वापस लोटाए हैं लेकिन जब पीम मोदी भारत वापस आ रहे थे तब जो तस्वीरे सामने आएं वो चीन को जलाने वाली थी 140 करोड भारतियों को गर्व करवाने वाली थी मोदी ने लोग तंत्र के महायग्य के चलते हुए समय निकाल कर जिस तरह से भूटान का दौरा किया भूटान नरेश ने भी उसी तरह पीम नरेंद्र मोदी को समान देकर भारत के मान को बढ़ाया और चीन को परिशान कर दिया इस पर देखिए हमारी एक खास रपोर्ट भारत और भूटान के समन जितने प्राचीन है उतने ही नवीन भारत और भूटान एक साजी विरासत का हिस्सा है भूटान से प्रिती मोदी की कूट नी थी भारतिय के नाते मेरे जीवन का बहुत बड़ा दून है भूटान में मोदी का सम्मान जीन परिशान ये तस्वीरें देखकर एक सो चालिस करोर भारतिय गर्व महसूस कर रही है जब प्रधान मंत्री मोदी को प्लेन तक छोड़ने आए भूटान नरेश ऐसा शायद भारत के इतिहास में पहली बार हुआ होगा जब कोई दूसरे देश का पी-म या राजा प्रोटोकॉल तोड़ कर भारत के प्रधान मंत्री को जहास के अंदर तक छोड़ने आया प्रधान मंत्री मोदी को भूटान के सर्वोच नागरिक सम्मान से भी सम्मानित किया पी-म को और्डर ओफ दड्रुक ग्यालपो से सम्मानित किया गया भूटान नरेश जिग्मेखेसर नामग्याल वांगशुक ने प्रधानमंत्री मोदी को इस सम्मान से सम्मानित किया। पियम मोदी ने कहा कि भारत भूटान के लोगों के दिलों में बसता है। उनकी यात्रा का उतेश्य पड़ोस प्रथम की नीती के तहट भूटान के साथ भारत के अनूठिस संबंधों को और मजबूत बनाना है दोनों देशों ने कई समझोतों पर भी हस्ताक्षर किये हैं जिनमें उर्जा, व्यापार, डिजिटल किनेक्टिविटी, अंत्रेक्ष और कृषी के एक्षेत्र में समझोते शामिल है इसके अलावा दोनों देशों के बीच रेल संपर्क की स्थापना पर समझोता ग्यापन को अंतिम रूप दे दिया गया है मोदी ने भूटान के निरेश जिगमे खेसर नामग्याल वांग्चुक से मुलाकात की और प्रधानमंत्री शेरिंग टोपगे से अलग-अलग मुद्वों पर चर्चा भी की पिया मोदी का भूटान दोरा बेहत एहम माना जा रहा है पिया मोदी के इस दोरे से चीन को सद्मा तो जरूर लगा होगा भूटान की भूमी पर भी चीन निगाहें गड़ाए बैठा है ऐसे में भारतिय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का भूटान दोरा ये दर्शाता है कि भारत और भूटान के संबध्धों की जड़ें कितनी गहरी है भारत भूटान के विकास को लेकर आने वाले वक्त में आगे कदम बढ़ा कर कारे करने को प्रतिबध नजर आ रहा है प्रधानमंत्री मोदी ने घोशना करते हुए कहा कि पांच वर्शों में थिमफू को दस हजार करोड रुपए की साहिता प्रधान की जाएगी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भूटान में मात्रे एवं शिशु अस्पताल का उधगाटन किया भारत सरकार ने 150 बैट केस अस्पताल को बनाने में साहिता दी है अस्पताल के पहले चरण के निर्माण में 22 करोड की लागत आई थी जो 2019 से ही चालू थी अस्पताल के दूसरे चरण का निर्माण 2019 में शुरू किया गया था वहीं बारहवी पंच वर्षिय योजना के हिस्से के रूप में 119 करोड की लागत से अब इस अस्पताल को पूरा किया गया है कि आने वाले पांच वर्षों में हम दोनों देशों के पारस्पारिक सहयोग को नई उंचाई देंगे हम भारत भुटान के बीच कनेक्टिविटी इंफ्रास्ट्रक्टर ट्रेड और एनर्जी सेक्टर में नई संभावनाव पर काम करेंगे एक तरफ भारत में लोकतंत्र के महापर्व की तैयारियां जोरों से चल रही हैं दूसरी तरफ पियम मोदी अपने पड़ोसियों को भी मैसेज दे रही है पियम मोदी दो दिन की भूटान यात्रा से लोट आए है उनकी ये दो दिवसीय यात्रा ऐसे समय पर हुई है जब भारत में चुनावों की तारीख आ चुकी है सभी पार्टियां जोर शोर से परचार में चुटी है पियम मोदी चुनाव परचार छोड़कर भूटान की यात्रा पर है इससे ये और भी महत्वपूर्ण हो जाता है भारत की पडोसी प्रथम की नीती का ये सीधा उदाहरन है इसके अलावा पियम मोदी की ये यात्रा तब हो रही है जब चीन और भूटान अपनी सीमा से जड़े मुद्द सुलजाने में लगे हुई है ये यात्रा हिमाले में चीन की ग्रे जोन युद पर एक बार फिर ध्यान के इंद्रित करती है ग्रे जोन युद टूल किट में चीन दूसरे देशों को अपने दबाव में लाने के लिए सेन निबलों के इस्तिमाल नहीं करता है चीन कानूनी, राजनीतिक, राजनाइक, आर्थिक और मनोवैगनिक तरीकों के जरी ऐसा करता है भूटान की संप्रवता को कमजोर करने के लिए चीन सीमावर्ती क्षेत्रों में सेनिक शमताओं को बढ़ा रहा है 2017 में चीन ने सीमावर्ती इलाकों में गाउं बसाने शुरू किये भारती सीमा के करीब भी चीन गाउं बसाता रहा है चीन और भूटान के आकार में जमीन आस्मान का अंतर है फिर भी चीन भूटान की संप्रवता को कमजोर करने के लिए लंबे वक्त से कोशिश कर रहा है भूटान और चीन के बीच विवाद के ये तीन खुशित रही पूर में सक्तेंग, उत्तर में वेयुल खेनपाजोंग और में चुमा घाटी और पश्चे में डोकलाम, चरिथांग, सिंचुलूंग अपा और ड्रामाना और शाखाटो के कुछ हिस्से शामिल है भूटान अच्छी तरह जानता है कि चीन से उसकी रक्षा सिर्फ और सिर्फ भारत ही कर सकता है भारत और भूटान की आकांक्षाएं एक जैसी है हमने 2047 तक विकसित भारत बनाने का निर्णे लिया है जबकि भूटान ने 2034 तक उच्छ आयर राश्ट्र बनने का फैसला किया है ब्योरो रिपॉर्ट भारत 24